गुड मॉर्निंग आप सभी को मेरा नाम रानी है मैं सोनी पत्से हूँ मेरी उमर 38 साल है आज मैं आप सभी के सामने अपनी परस्रन जन्नी सेयर करना चाहते हूँ जो उमीद और हिमत से भरी हुई है पिछली साल स्टेंबर में मुझे लेडिस प्रोबलम चल रही थी इसलिए मैं सोनी पत्स के पारक निदान होस्टिटल में लेडिस डोक्टर के पास चेक अप के लिए आई उन्होंने मेरा चेक अप किया और कुछ टेस्ट कराने के लिए बोला जब टेस्ट के रिपोर्ट आई तब मुझे पता लगा मुझे कैंसर है वो मेरे लिए बहुत मुस्किल से मैं था लेकिन मुझे डोक्टर गोहर एमद का सपोर्ट मिला जो बहुत अच्छे कैंसर के डोक्टर है जब रानी मेरे पास आई थी पहली बार जब रानी मेरे पास आई थी पहली बार शी वाँ डिगनोस्ट कर्शनोमा सर्रेक्स फिगोस्टेज तो बी चलेंज इन इस के लिए बहुत ही गवगाई हुई थी उस्ते उमीद छोडी थी हर तरेंज रहती थी बट हमने उसको बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट को समझाया ट्रीटमेंट के को समझाया और वो फिर तयार होगी ट्रीटमेंट प्लान इन डिस केश वास वेडिस शिंपल हमने पहले उस रिडेशन जो कि बाहई दी जाती है external beam radiotherapy followed by internal radiation साथी साथ weekly chemotherapy एक शौर्ट लोज होती है वो हमने प्लान किए थी लैट वस कॉंकर्ट की मोरेशन फॉलोड वा इंट्राकेटरी रेडियो थे रेडिशन थेरपी में हम हर एनर्जी रेडिशन दिये जाती हैं जिससे पारक नीदान होस्पिटल का बहुत धन्यवाद करना चाहते हैं आज में कैंसर मुगध हूं अगर आपको या आपके जानने वाले को कोई भी कैंसर या कैंसर रेलेटेड शिकायत हो वो तुर्ण मेंडिकल है ले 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 ताकि अर्ली डियागनोसिस बला कर जल्दी ठीक हो जाए अर्ली डियागनोसिस से ट्रीटमें रिगावरी के चांसे बहुत बढ़ जाते हैं नहीं बढ़ आलेड को सुछे ट्रीटमे हो जाते हैं जाते हैंट कर शोट्रीटमे बढ़ थान अर्ड ट्रीटमे नापके ली के खीचावरी कोंले शिकायत रीग कि अबढ़ धिए बढ़ ट्रीटमें। झाल झाल